इस बार के चुनावों में सबने अपनी भूमिका बढ़ चढ़कर निभाई है, उन्हीं में से है सैनिक तबका, जिसके लिए भी इस सरकार ने नाक में दम करके रखा था और उन्होंने भी कहीं ना कहीं ठान रखी थी कि इस बार ये शोषण करने वाली सरकार को उखाड़ कर फेंक देंगे। और आखिरकार अब जब उनका कहा हुआ सच साबित हुआ है तो उनकी अब नई सरकार से क्या अपेक्षाएं बन रही हैं, क्या उम्मीदें लग रही हैं और किस तरह से सैनिक अब चाहते हैं कि सरकारें उन्हें सपोर्ट करें, किस तरह से अब सैनिक चाहते हैं कि सरकार उनका सहयोग करे, तो उनका क्या नजरिया है वो सब जानने के लिए आज इस वीडियो में हमारे साथ मौजूद हैं रिटायर्ड कर्नल अ, देवानंद गुर्जर जी। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं चेतना शर्मा और आज मैं इनसे सैनिकों के, क्योंकि सैनिकों के लिए आप बहुत काम करते हुए आए हैं, आप रिटायर्ड कर्नल भी हैं, तो मैं जानना चाहूंगी कि जिस तरह से उन्होंने इस बार सोचा था कि ये जो अ, शोषण करने वाली सरकार है इसको उखाड़ कर फेंक दिया जाएगा, तो अब क्या है उनके दिमाग में, क्या चल रहा है?
आपका भी धन्यवाद चेतना जी। चेतना जी, सबसे पहले बहुत बहुत धन्यवाद कि चुनाव के दौर में हमारे सैनिकों की आवाज पूरे आपने प्रदेश और देश तक पहुंचाई और उसका नतीजा यह हुआ कि कांग्रेस सरकार की जिस तरीके से हार हुई है राजस्थान में, मेरा ये मानना है कि सैनिकों की बहुत बड़ी भूमिका थी और विजय उसको हराने में, और कांग्रेस की तो शत प्रतिशत भूमिका थी कि एंटी सोल्जर, सैनिक विरोधी कारनामे करने के लिए।
जी, जी। जी, जी।
अब उसमें सबसे बड़ी चीजें, मुख्य चीज क्या रही, देखिए छोटे-छोटे मुद्दे हमारे सैनिकों के हो सकते हैं, पर मैं देश के कांग्रेस सरकार ने जो एक बहुत बड़ी गलती की और जिसको कारण मैं कहता हूं, आपने भी आ, कहा था कि भाई उखाड़ फेंकेंगे, हमने कहा था, हमने उखाड़ फेंकी।
हम्म। जी। हम्म।
ये एक सैनिक कह रहा है क्यों उखाड़ फेंकी। चेतना जी आपको याद होगा, सैनिक देशवासियों जब भी रिटायर होता है तो सैनिक को आप कोई ये मत देखो कि कोई रिजर्वेशन की कड़ी में है।
हम्म। हम्म।
सैनिक कोई भी आदमी सरकारी नौकरी करने जाता है तो भाई साहब वो साठ वर्ष के लिए जाता है, और कोई भी ऐसा सरकारी कर्मचारी बता दो कि साठ वर्ष से उसको पहले निकाल दो तो सुप्रीम कोर्ट तक वो दरवाजा खटखटाएगा चेतना जी।
जी। हम्म।
पर एक सैनिक ऐसा है जो पैंतीस से चालीस वर्ष की आयु में साठ प्रतिशत लोग रिटायर कर दिए जाते हैं।
जी।
तो वे इसलिए रिटायर होते हैं क्योंकि सेना की रिक्वायरमेंट युवा चाहिए, वहां अलग तरह के स्टैंडर्ड चाहिए।
हम्म।
तो देश ने अपनी जिम्मेवारी स्वीकार कर रखी थी देश में, पूरे देश में।
जी।
मैं अभिनंदन करता हूं एक तरीके से सैनिक होने के नाते, पर वैसे नागरिक होने के नाते मेरी जिम्मेवारी बनती है कि जो सैनिक छोटी आयु में, क्योंकि वो भी तो सरकारी नौकरी है, कोई सेवा के लिए तो ठीक है, सेवा का मौका मिलता है, पर आफ्टर ऑल रोजी रोटी सबको चलानी है।
हम्म, जी।
जब वो आ जाते थे तो एक पुनर्वास योजना चलाई जाती थी चेतना जी, और 1988 से लेकर के राजस्थान सरकार ने पुनर्वास के अंतर्गत हर सरकारी नौकरी के अंदर जो क्लास बी सी जो वेरियस ग्रेड्स हैं, बारह प्रतिशत नौकरियां पूर्व सैनिकों के लिए आरक्षित की थी।
हम्म।
जो सरकार ने की, राजस्थान के नागरिकों ने की, क्योंकि सैनिक तो आपका ही बच्चा है, और उसके बाद वो चली आ रही थी प्रथा।
हम्म। जी।
पर दुर्भाग्य देखिए कि बीच के अंदर एक 91 में ये रिजर्वेशन की बीमारी हिंदुस्तान में आई और धीरे धीरे लोगों ने राजनीतिक जो एंटी जो जो होते हैं ना मौका परस्त, उन लोगों ने इस पुनर्वास योजना का नाम भी रिजर्वेशन में दे दिया। और सरकारी अधिकारी भी कुछ तैयार बैठे थे जो सरकार को गिराने के लिए, क्योंकि विभिन्न मुद्दे होते हैं, सरकार से नाराजगी सबकी कि फंसा दो, और ऐसी एक पटकथा लिख दी कि दो वर्ष पूर्व 2021 की बात है और 19 की 19-20 की बात है, इन्होंने एक अधिनियम लेके आए जहां पर वो 12% तो दे रहे हैं, पर इसको सैनिक को जातिगत बांट दिया।
हम्म। जी।
तो हमने बड़ा विरोध किया कि भाई सैनिक की जाति नहीं है, हमारा कोई रिजर्वेशन है ही नहीं, ये तो पुनर्वास योजना है।
जी। हम्म।
आपने जो प्रतिशत दिया कि इनको वापस सबको तो नहीं एडजस्ट कर सकते, पर जितनों को भी करना है देश की जिम्मेवारी बनती है, तो उनको 12% में उनको पुनर्वास को इन्होंने क्या किया कि पुनर्वास को पहला तो बदनाम करने के लिए इसको रिजर्वेशन का नाम दे दिया और सुप्रीम कोर्ट के पाले में डाल दी, क्योंकि ये नैरेटिव है ना कि जो देश के साथ खड़ा है, और कांग्रेस तो वो मानसिकता है जो देश विरोधी है, तो उन्होंने कहा कि सैनिकों को विरोध में कर दो, तो जातिगत का पिटारा लेके आ गए, इनको ओबीसी, एससी, एसटी बांट दिया, जो बहुत बड़ा हम सब विरोध करते हैं।
हम्म। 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 जी।
और मैं मानता हूं हर नागरिक ने हमारा समर्थन दिया, मीडिया ने किया कि जाति सैनिक की नहीं हो सकती, सैनिक देश की धरोहर है।
जी। जी।
और ये जब अधिनियम आया तो हम एकजुट होकर के हमने कहा कि सरकार को, और कोशिश की, हर गांव में सैनिक बैठा है।
हम्म।
देखिए सैनिक को कम आंकने की गलती की गहलोत साहब ने, हमने आग्रह किया था कि साहब आप बहुत बड़े हैं, आप हमारे जनप्रति, आप ऐसा कुकर्म नहीं करें, पर वो घमंड में इतने चूर थे। अब वो घमंड का क्या हुआ वो तो जनता ने फैसला दिया है, आज वो हट गई है। पहली जाति में बांटने की गलती की जिसकी सजा भुगती।
हम्म।
अब दूसरा सवाल आता है, और सैनिक ऐसा नहीं सैनिक गलत करता है, सैनिक सरकार गिराता नहीं है, सैनिक ने अपनी बात रखी और अपना दुख जताया कि वोट नहीं देंगे इस सरकार को, जो सैनिक को जाति में बांट करके ये कहना चाहता है कि आने वाले समय के अंदर ओबीसी एक स्टेट का बॉर्डर मैन करेगी, एससी एक स्टेट का बॉर्डर मैन, ये तमाशा बना दिया उन्होंने।
हम्म। जी। जी।
पर मैं देश को यह भी बताना चाहूंगा कि सैनिक एक वो है जो 2014 के अंदर मुझे याद है मोदी जी की पहली सभा हुई थी हरियाणा में, जहां पूरा सैनिक, क्योंकि उग्रवाद से त्रस्त था देश उस समय, उस समय सैनिक आए दिन किसी शहर में बम ब्लास्ट होता है, ऐसा नहीं आज जयपुर, कल दिल्ली, कलकत्ता, मुंबई, मद्रास, कलकत्ता और और बनारस और जितने जगह, जयपुर, बीकानेर, अजमेर, कोई जगह छूटी नहीं थी।
जी।
तो सैनिकों ने फैसला किया कि हम ऐसी राष्ट्र जो पार्टी के साथ खड़े हों, जो सुरक्षा को मजबूत करे, टेररिज्म से मुकाबला करे, जीरो टॉलरेंस टू टेररिज्म।
जी। हम्म।
तो वो एक मौका था जब मोदी जी जब जीत करके आए, सैनिकों का उसमें बड़ा योगदान था, क्योंकि हम चाहते थे राष्ट्र के अंदर तो हमें नेगेटिव भी ना देखे देश।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इसलिए हम कहना चाहेंगे कि हमने ये मजबूरी में जो इस राजस्थान की कांग्रेस सरकार को सैनिक विरोधी थी इसलिए हटाया, पर हटाने से काम काफी नहीं है।
जी। जी। हम्म।
अब मेरा उपेक्षा हर सैनिक की है कि भाई अब सैनिक के जो समस्या थी छोटी मोटी बहुत है।
जी बिल्कुल, मैं यही जानना चाहूंगी कि वो आप बीजेपी से क्या अपेक्षाएं रख पा रहे हैं?
अपेक्षा बहुत सीधी सी है चेतना जी, जिस कारण से हमने उनको उठा के फेंका वही कारण वो अधिनियम वापस बीजेपी सरकार, मेरे धरने देने की क्या जरूरत है भाई। ये ये मैं उम्मीद करता हूं कि जो जीत के जो हम आए हैं सैनिकों की ताकत के कारण हमारा समर्थन था और पूरे प्रदेश ने समर्थन किया, आप जैसे मीडिया ने किया कि नहीं सैनिकों के साथ जातिगत नहीं हो सकता, बाकी आरक्षण जो जो उनकी पुनर्वास है उसको कम ज्यादा कर दो, कोई फर्क नहीं पड़ता।
हम्म।
अपेक्षा बहुत सीधी सी है सैनिक। और और कांग्रेस ने एक और कुकर्म किया था चेतना जी, वो क्या किया था कि जब सैनिक रिटायर होता है तो उन्होंने एक रेक्सो नाम की एक बीमारी खड़ी कर दी, एक कंपनी बना दी और उसको बोल दिया तुम सैनिकों को नौकरी दो।
जी। हम्म।
और वो क्या करता है, मेरा रेक्सो से उस विचार से विरोध नहीं है, मेरा विरोध यह था पांच साल से छह साल रादर कि भाई आप नौकरी दे रहे हो प्राइवेट सेक्टर में तो मिनिमम वेजेस का भी नहीं काम करते हो, तेरह हजार चौदह हजार सैनिक अधिकारियों का शोषण करते हैं और तो सैनिक विश्राम गृह में वहां पूर्व सैनिकों को लेते हैं, एहसान नहीं करती है सरकार हम पर, तो क्या उनको बारह तेरह हजार में काम कराएंगे?
जी। हम्म हम्म।
मिनिमम वेजेस जो देश के हैं वो मिलना चाहिए। तो ये दोनों चीज अब मेरी बीजेपी से यही अपेक्षा रहेगी, मेरी नहीं हर सैनिक की, क्योंकि मैं भूतपूर्व सैनिक, हमारा जो संगठन है जो संघर्ष करते रहते हैं, कोई नाम मैं नहीं देना चाहूंगा, हर व्यक्ति की आवाज थी और वो ये चाहेंगे कि जो ये हमारा रेक्सो है या तो इस रेक्सो को खत्म किया जाए, क्योंकि जब आपके पास सैनिक कल्याण अधिकारी ऑफिसेज हैं तो दो दो बीमारियां क्यों लेके आए हो, और अगर कोई अच्छे काम के लिए के आए हो तो क्या इसलिए लेके आए कि ये इसमें हमारा शोषण किया जाए?
जी। हम्म। हम्म। जी।
एक सैनिक को अगर मिनिमम वेजेस आप नहीं दे सकते उस डिपार्टमेंट को बंद कर दो, ऐसा मैं और मैं उन अधिकारियों से भी कहना चाहूंगा जो इनको चलाते हैं, भाई साहब अधिकारी हैं तो अगर आप ये नहीं कह सकते कि सरकार नहीं करती तो आप क्यों बैठे हैं?
हम्म।
क्या सरकार के कहने पे? अगर मिनिमम वेजेस नहीं दे सकते तो उसको बंद करना पड़ेगा। मेरी बीजेपी गवर्नमेंट से या तो क्लियर कट जाते ही सरकार आते ही हमारे सीएम महोदय भजन लाल जी आपसे आग्रह है कि जो भी मंत्रालय उनको बोलो कि मिनिमम वेजेस, सैनिक का सम्मान। और दूसरा जो ये अधिनियम आया है, जो अधिनियम कांग्रेस लेके आई जातिगत बांटने के लिए, ये अधिनियम वापस हो, ऐसे हमारी भावना है, ऐसा हम चाहते हैं और उम्मीद करते हैं आपका भी समर्थन चाहिए प्रदेश का।
जी बिल्कुल। हम्म।
ऐसा नहीं होना चाहिए कि हर सैनिक ने जान की बाजी लगा दी चुनाव में उनको हराने के लिए और आज भूल जाए कि सैनिक की क्या जरूरत है।
हम्म। जी बिल्कुल।
सैनिक हर गांव में बैठा है चेतना जी, हर मोड़ पे बैठा है, सैनिक के साथ पूरा राष्ट्र खड़ा है और मैं मानता हूं बीजेपी हमारे साथ खड़ी है और हम उम्मीद करते हैं ऐसा होगा, ऐसा मेरा मानना।
जी। जी। जी बिल्कुल, सैनिक वो हैं जिनकी वजह से हम चैन की नींद सो पाते हैं और जो अपनी नींद खोकर परिवार से दूर रहकर हमारे लिए अ, देश के लिए ना अपनी जान को न्यौछावर करने के लिए एक समय का एक क्षण भी नहीं सोचते, तो उनके लिए अब सरकारों को सोचने का समय आ गया है।
जी जी।
और मैं आपसे एक और अ, सवाल का जवाब जानना चाहूंगी सर कि अभी विजय दिवस आ रहा है और पार्लियामेंट पर हमले पर जो भी आपका जी बिल्कुल, इतना समय हो गया है, तो इन सारी घटनाओं पर आपकी क्या राय है?
जी जी बिल्कुल, आज का दिन है। जी, इतना ही कह सकता हूँ आज का दिन, क्योंकि वो दिन है जिस 22 वर्ष पूर्व आज के दिन पाकिस्तान के दरिंदों ने, उग्रवादियों ने आकर के हमारी पार्लियामेंट पे हमला किया था और आज के दिन नौ रण बांकुरों ने अपने जीवन का बलिदान दिया।
जी जी।
उन सब नौ के नौ उनके परिवार को नमन और वंदन करना चाहेंगे। और ये इतना ही कहना चाहूंगा क्योंकि देखिए कि ये सैनिक की डिबेट से अलग आपने एक एक राष्ट्र की भावना का नमन है।
हम्म।
और जो विजय दिवस आ रहा है वो इकहत्तर के युद्ध के हमारी हमारी वीर गाथा का एक किस्सा है जिसने भारत के दुनिया के इतिहास में सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद अगर किसी सेना ने अट्ठानवे हजार युद्ध बंदी बनाए हो वो भारतीय सेना थी।
हम्म।
पर जैसा मैं थोड़ी देर पहले कहा रहा कि सेना सिर्फ शौर्य करने के लिए है, यह हमारा सौभाग्य है, पर उसके अगर साथ राजस्थान जैसे सरकार ने जैसे जातियों में बांटने का दुस्साहस किया और जो इनकी जब वेलफेयर की बात आती है तो आप पीछे कर देते हैं और ये कहते हैं कि देश में विभिन्न प्रकार के बहाने बनाते, वो उचित नहीं है।
हम्म। जी।
और मैं मानता हूं देश हमारा सम्मान करता है सैनिकों के उस वीर गाथा को लेकर के। फिर कभी हम चर्चा करेंगे, पर एक बात जरूर मैं आपको चेतना जी बताना चाहूंगा कि जो आज का दिन है ये टेररिज्म के साथ लड़ाई शुरू हुई थी और आज जो 22 वर्ष बाद जो नो रन बांकुरों ने हमारे हमारे पार्लियामेंट के हमले में प्रधानमंत्री महोदय, हमारे स्पीकर महोदय सबने आज सुबह उनको वंदन किया है।
हम्म हम्म।
मैं देश को बधाई देना चाहूंगा, भारतीय सेना को बधाई देना चाहूंगा, जम्मू कश्मीर के हर नागरिक को बधाई देना चाहूंगा और देश के हर नागरिक को स्पेशली बधाई देना चाहूंगा कि आज उस उग्रवाद की लड़ाई में 22 साल लग गए हमें, पर जो आपने बीच में जिस तरह का तंत्र बनाया, जो कानून बनाए, नतीजा यह है आज कश्मीर के अंदर 2023 दिसंबर आ गया है।
हम्म।
आज इस साल एक भी पत्थरबाजी का इंसिडेंस नहीं हुआ है।
हम्म।
इस बार उसी जब लोग पूछते हैं कई बार क्या बदल गया, ये बदल गया, आज हमारे सैनिक और पार्लियामेंट पे कोई हमला करने की नहीं सोचता है, और सोचता है तो उसका जवाब दिया जाएगा। और इस चीज के साथ मैं नमन करना चाहूंगा हमारे हर उस भारतवासी को, हमारे हर उस सैनिक को जिसने मां भारती के लिए अपने बलिदान दिया है। लेकिन देशवासियों, आपकी जिम्मेवारी बनती है, राजनीतिक समय आप हमारा समर्थन लेते हैं, पर जब हमारी समस्याओं को बारी आए कृपया उनको पीछे ना करें और हमारे सम्मान के साथ खिलवाड़ ना करें। मिनिमम वेजेस दें और हमारा पुनर्वास आप सुनिश्चित करें और जातियों में तो कभी भी ना बांटें। Thank you very much. जय हिंद। और चेतना जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
जी बिल्कुल, अब ये जो मुद्दा उठाया है वो दूर तक जाना चाहिए, इसलिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि ये जो जागरूकता फैलानी है सैनिकों के लिए, जो उनके मुद्दे हैं, जिन मुद्दों पर खुलकर चर्चा नहीं की जाती, ऐसे मुद्दों को सभी को जानना जरूरी है। इसलिए इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा। कैसा लगा वीडियो कमेंट करके बताइएगा और ऐसे ही और वीडियोस के लिए देखते रहिए राजस्थान Samvad. नमस्कार।
Namaste. Are you looking for a professional Indian spokesperson for your business promotion? Look no further. I am Varun, an actor, spokesperson with 20 plus years of experience. Whether you are launching a new product, promoting a service, or simply aiming to connect with your audience, I am here to do that for you in the most impactful manner that connects with your target audience. I do scripting, editing, motion graphics, lighting, animation, and audio, all these in-house, ensuring quality and fast delivery. I offer logo insertion, image insertion, video insertion, bottom scroll insertion, and movable background too with just a little extra charge. Now what are you waiting for? Let's join hands to create a promotional masterpiece that reflects your brand identity. Check out my profile now and message me for any kind of queries.